आइए आज बनाते हैं मीठी lapsi bina cheeni ke, बहुत ही आसानी से और जल्दी बन जाती है। एक कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पे और उसमें हम डालेंगे 4 टेबलस्पून ये देसी घी। घी जब मेल्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे 1 कप ये दलिया और इसे हम भून लेंगे 3 से 4 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। जब ये थोड़े से फूल जाए और कलर चेंज होने लगे तब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, काजू, बादाम और किशमिश, और इसे भी 2 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और फिर हम इसमें डालेंगे 4 कप ये गरम पानी। तो जितना दलिया लिया है उसका 4 गुना पानी हमें लेना है और इसे हम एक बार मिक्स करके ढक कर इसे पका लेंगे 10 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। और 10 मिनट बाद जब आप देखोगे तो ये अच्छी तरह से पक चुके होंगे, आप देख सकते हैं। एक बार मिक्स कर देंगे इसे और इसमें हम डालेंगे मिठास के लिए ये गुड़। तो जितना हमने दलिया लिया था उतना ही गुड़ लेना है, 1 कप तक। गुड़ को मैंने अच्छी तरह से काट लिया है। गुड़ मेल्ट होने तक इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और वापस इसे हमें ढक कर 3 से 4 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेना है। 4 मिनट बाद आप जब देखोगे बहुत अच्छे से गुड़ मेल्ट हो चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे 3 से 4 हरी इलायची कूटी हुई और वापस इसे मिक्स कर देंगे। इसे गुजराती में फड़ा लापसी भी कहते हैं और मराठी में इसे दलिया वाली lapsi सिर्फ बोलते हैं। तो आप इसे ज़रूर बना के देखें। बंद कर दे गैस को और इसे गर्मा-गर्म सर्व करें। कैसी लगी मेरी ये छोटी सी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you for watching. Take care. Bye bye.